नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक बहुत अच्छा रिक्रूटमेंट लेके आया हूँ जो इसुजू मोटर की तरफ से है। ये बेसिकली एक apprenticeship के लिए है। इसमें B E B tech diploma दोनों ही एलिजिबल है। आपको हर महीने 15,500 का स्टाइपेंड मिल जाएगा। इसमें आपका DIRECT SELECTION होने वाला है, कोई भी फीस इसमें नहीं मांगा गया है। अगर आप लोग B E B.TECH या Diploma 2018 या तो 19, 20, 21 इस सालों में से आप, अगर आप लोग पास आउट हुए हो तो इसके लिए आप लोग कम्प्लीटली एलिजिबल हो। तो मैं इस वीडियो में डिटेल्स में नोटिफिकेशन को बताने वाला हूँ, इसके अप्लाई कैसे करना है, कौन सा स्ट्रीम के लिए ये एलिजिबल है, इसमें हर एक चीज़ में डिटेल्स बताने वाला हूँ। तो वीडियो में आप लोग मेरे साथ बने रहे, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। नेक्स्ट चलते डिटेल्स नोटिफिकेशन की तरफ। तो ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन जो आप लोग देख पा रहे हो कि इस basically Isuzu motor India private limited की तरफ से है। इसमें एक apprenticeship के लिए निकल के आया है जिसमें ग्रेजुएट Diploma दोनों ही एलिजिबल है। इसमें अगर कौन-कौन स्ट्रीम की बात करते हैं तो स्ट्रीम बेसिकली अगर आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग या तो इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में से बी B.TECH करके रखे हो तो इसके लिए आप लोग एलिजिबल हो। अगर आप लोग mechanical engineering, automobile engineering, electrical and electronics engineering या तो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में से Diploma करके रखे हो तो इसके लिए आप लोग एलिजिबल हो। इसमें नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो ग्रेजुएट वालों के लिए अगर आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग से करके रखे हो तो उसके लिए 20 नंबर ऑफ पोस्ट निकल के आया है। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए 20 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए 10 वैकेंसी है। टोटल मिला के ग्रेजुएट वालों के लिए 50 वैकेंसी निकल के आए। अगर मैं टेक्नीशियन यानी कि Diploma की बात करूँ तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग वालों के लिए 50 वैकेंसी है, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए 50 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए 25 वैकेंसी है एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए 25 वैकेंसी। टोटल मिला के 150 पोस्ट आपका निकल के आया है। इसमें मंथली सैलरी की बात करूँ तो फर्स्ट आपको 10,000 पर मंथ मिलेगा। उसके साथ साथ हर एक महीने पे आपका जो अटेंडेंस अलाउंस है वो आपको मिलता रहेगा। उसके साथ आपका कुछ स्पेशल अलाउंस होगा जो आपको हर 6 महीने बाद यानी कि एक साल में आपको 2 बार मिलने वाला है। नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं तो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपका बी B.TECH या तो Diploma मांग लिया गया है। नेक्स्ट अगर आप लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हो तो इसमें हर एक स्टेट एलिजिबल नहीं है, सिर्फ आंध्र, अगर आप लोग आंध्र प्रदेश स्टेट से बिलोंग करते हो कोई भी तो इसके लिए आप लोग कम्प्लीटली एलिजिबल हो। आपका इसमें एज लिमिट जो भी apprenticeship रूल के हिसाब से आप लोगों को मिल जाएगा। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं तो इसमें ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग आपका 1 ईयर रहने वाला है। नेक्स्ट इसमें कौन-कौन एलिजिबल नहीं है वो बात कर लेता हूँ। अगर आप लोगों के पास 1 साल या तो उसके ज़्यादा एक्सपीरियंस है तो इसके लिए आप लोग एलिजिबल नहीं हो, इसमें आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते। नेक्स्ट इसकी बात करो तो सिलेक्शन प्रोसीड्योर बेसिकली इसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, एक मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आंध्र प्रदेश या तो उस स्टेट पे आपको बुलाया जाएगा, उसके बाद आपका जो सिलेक्शन वगैरह हो जाएगा। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं तो इसमें अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए इसमें बोर्ड वेबसाइट पे जाना है, उसके बाद आपको एस्टैब्लिश्ड रिक्वेस्ट, उसके बाद आपको एनरोलमेंट कर लेना है। एनरोलमेंट करने के बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन आईडी मिलेगा। रजिस्ट्रेशन आईडी के मिलने के बाद उसको लॉगिन करने के बाद इसमें एस्टैब्लिश रिक्वेस्ट मेन्यू ऑप्शन पे जाने के बाद जो डिटेल्स दिया हुआ है उसको टाइप करना है, यानी कि Isuzu motor India private limited, तो उसके हिसाब से वो आ जाएगा डिटेल्स, उसको अप्लाई कर देना है। और आप लोग बी बी टेक या तो ग्रेजुएट करके रखे हो तो उसके लिए आप लोगों को W W W dot M H R D nats dot gov dot in इसमें जाना है। उसके बाद एनरोल कर लेना है। उसके बाद वो डिटेल्स लेके लॉगिन करने के बाद आपको एस्टैब्लिश मेन्यू ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये Isuzu motor India private limited search करना है, उसके बाद अप्लाई कर देना है। मैं इसमें दिखाने भी वाला हूँ कैसे अप्लाई करना है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। नेक्स्ट अगर मैं ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस की बात करता हूँ तो अगर आप लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह करने के लिए जाते हो तो उसके लिए आप लोगों को कोई भी ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट इसमें कु-, कु-, कुछ भी बोर्डिंग या लॉजिंग आपको नहीं मिलेगा इस apprenticeship चलने के दौरान। नेक्स्ट इसकी बात करते हैं तो इसका एप्लीकेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो, स्टार्ट हो चुका है, जो फिफ्थ अगस्त से स्टार्ट हुआ है। लास्ट डेट की बात करूँ तो टेंथ अगस्त रखा गया है। टेंथ अगस्त आपका नेट नेट्स पोर्टल में जो एनरोलिंग का डेट है वो लास्ट डेट है टेंथ अगस्त। यार मैं एप्लीकेशन की बात करूँ तो एप्लीकेशन करने के लिए थर्टीन अगस्त तक रखा गया है। आपका जो मेरिट लिस्ट निकल जाएगा वो, वो उसका लास्ट डेट रखा गया है सिक्सटीन अगस्त, यानी कि सिक्सटीन अगस्त पे आपका मेरिट लिस्ट आ जाएगा। अगर आप लोग कोई भी इंक्वायरी वगैरह और कोई भी डाउट आप लोग पूछना चाहते हो तो उसके लिए आप लोग ये सब ईमेल आईडी दिया हुआ है, इसमें आप लोग पूछ सकते हो। ये है इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं वेबसाइट पे जाता हूँ, उसके बाद आपको दिखा देता हूँ। तो ये है इसका ऑफिशियल वेबसाइट जो board hyphen S R P dot dot com, ये वेबसाइट पे आपको आना है। उसके बाद कैंडिडेट लॉगिन ये ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, एक विंडो खुल जाएगा। विंडो खोलने के बाद इसमें आपको एनरोल ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एनरोल ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद इसको जो भी प्रोसीड्योर वगैरह है सब कुछ कर देना है। उसके बाद ये लॉगिन ऑप्शन पे जाना है और इसमें लॉगिन कर देना है और बाकी जो प्रोसीड्योर वगैरह है सब कुछ कर लेना है। ये आप लोग आपके हिसाब से देख लीजिएगा। ये डिटेल्स का जो भी नोटिफिकेशन आया है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ले दूंगा, उसके साथ साथ मैं अप्लाई करने का लिंक भी दे दूंगा। अगर आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो, ताकि क्योंकि मैं हर एक दिन ऐसे ही जॉब नोटिफिकेशन लेके आता रहता हूँ। और वीडियो को जितना हो सके शेयर कर देना ताकि लोगों को हेल्प हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू.